हलो दोस्तो में प्रकाश पाटेदार हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम चाइल्ड केटेगरी के कैसे काम करते हैं चाइल्ड केटेगरी कैसे बनाते हैं तो दोस्तो सबसे पहले अंडर प्रोडक्ट लेफ्ट साइट में जो मेनू है उसमें अंडर प्रोडक्ट में केटेगरी होगी केटेगरी मेनू पर जब हम क्लिक करते हैं तो यह वाली विंडो को दिखाई देगी इसमें हम लेवल 1 से यूज करते हैं, जैसे मैंने मेरी केटेगरी है, लेवल, लेवल इस माइ, रूट केटेगरी, अब मैंने एक लेवल केटेगरी बनाई, है न, आप कुछ भी रख सकते हो, कोई सी भी केटेगरी रख सकते हो, ठीक है, आप यहाँ पर मैंन रख लो, मैंन केटेगरी ह इससार ही सिस ए स्टेंवरां मैंन कंटी के टीचित है आप देखते हैं कि मैंस में टीशेट हो थे टीचित सूऍस में मैं इसमें T-Shirt वली केटेगरी बनाओ यह मैंस T-Shirt के अंदर मुझे जगनी केटेगरी तो यह मैंस के अंदर केटेगरी डाल दी और मैं पुई भी एक इमेज फिच्टर इमेज मैं लगा दिया T-Shirt वली केटेगरी के लिए तीके दो तो यह T-shirt वाली category के लिए मैंने, यह man के अंदर में आ जाएगी, T-shirt, अब T-shirt के अंदर भी, polo T-shirt, जो भी कुछ, T-shirt, one T-shirt, two, अब जो भी रखना चाहूं, T-shirt की category रखना चाहूं, half T-shirt, long, ठीके, तो मैं रख जेता हूं, long, T-shirt में भी, T-shirt, long, एक category होगी, ठीक है, T-shirt, long, और यह क्या, T-shirt के अंदर आए, तो दोस्तो, इस type से हम कितनी भी child category बना सकते हैं, उसका root, और यह two level category, यह root, उसकी एक child category, फिर जो child है, उसकी भी, child के टेकर दी, फिर मैंने दिया, T-shirt, short, V-cut T-shirt, V-cut, T-shirt, एक, general मैं दे रहा हूं, V-T-shirt, है न, V-safting, तो अब मैं यहाँ पर, यह long में भी, V-cut भी रहेगी, तो इस type से हम कितनी भी level तक वर्ट्प्रेस में, category बना सकते हैं, और जो हम product add करेंगे, तब मैं बताऊंगा कैसे product को add करते हैं, तो दोस्तों, यह video आपको अच्छा लगा, तो आप इसको subscribe किजिए, शेयर किजिए, और,